अपने पसंदीदा शो के फुल एपिसोड देखने के लिए अभी डाउनलोड करें हमें सच में नहीं पता थे वह तांत्री का हुरत क्या करने वाली है बच्ची के साथ इंस्पेक्टर साब इन दोनों के किसी भी बात पर मुझे बिल्कुल भरोसा नहीं है आप बस इन अरेस्ट कीजिये यही थे जानकी जी आप यकीन से कह सकती है एक बार ध्यान से देखिये और फिर बताईए इस्पेक्टर साब वहां पर इन दोनों के चहरे पर भबूत लगा हुआ था जहरा ठीक से देख नहीं पाई लेकिन मुझे यकीन है यही दोनों थे इसका मतलब कि आप 100 परशन शुर नहीं है जानकी भावी, हो सकतर शायद कोई आपको गलत फाहमी होगी अब देखने ही रहें उन्हें कितने डरे हुए लग रहें बिचारे खी कैसे हो सकते हैं तेरी किसमत अच्छी है रहे तुलसी कि तु बाल बाल बच गई और क्या रहे तुम लोग यह जाड, पूग, तांत्रिक, बांत्रिक इन सब के चकर में का एको पड़ गए बच्ची का खयाल रखना था ना यह सब का एको किया गल्ती हो गई अगली बार से नहीं होगा वापस से ऐसी गल्ती दोराना नहीं अभी चल बच्ची का ध्यान रख चल रहे तुलसी, तेरे अपने घर जाने का वक्त आ गया है चल निकल, चलो लेके जा तुलसी कहीं नहीं जाएगी आप एपन, जो कुछ भी हो उसके बाद मैं तुम लोगों पर भरोसा नहीं कर सकता तुलसी कहीं नहीं जाएगी तुलसी आप, हमारे साथ हमारे खर रहेगी माफ करना न गुवीर भाई साब, पर ये फैसला आप नहीं ले सकते तुलसी अब हमारी बेटी है, लीगली, आप इसे हमें ले जाने से नहीं रोक सकते छोड़ो जानकी जी, रागनी जी आड़ोप किया है तुलसी को, और इनका पूरा हक है तुलसी को ले जाने का कोई हक नहीं है इनका जा किसी का भी क्योंकि इसके असलीमा तुम नहीं, इसके असलीमा मैं हूँ, मैं हूँ दुलसी के असलीमा जानकी, यह क्या बोल रही हो तुम? सही बोल रही हूँ मैं तुलसी मेरी बेटी है इक सच है चुप, मैंने सबसे चुपाया है एक ऐसा सज्जुक, तुम्हें भी नहीं पता है रखू नहीं मा, इसे मत करो आपने अगर पापा को सच सच बता दिया तो माला होने वाली बेबी के साथ कुछ भी कर सकती है अभी सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और पाएं मन अति सुन्दर के सारे शांदार एपिसोड्स जानकी, कैसा सच? कि मैंने ही तुल्ची को जन्द दिया है मैं हूँ उसकी अस्ली मा जिसने उसे पैदा किया जानकी तुमें पता भी है कि तुम क्या बोल रही हो? सच बोल रही हो रखू और इसलिए तुल्सी पर किसी का कोई हक नहीं बनता किसी का नहीं तुल्सी अनात नहीं है तुल्सी की मा जिन्दा है पर जब तक मैं पेपर्स पर साइन नहीं करती तब तक तुल्सी पर किसी का हक नहीं है, समझे? मर गई चमेली, अपना आई बची की नहीं मैं मुले नात ममीची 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 यह क्या क्या बोल रही ममीची अपिदर आई मा समाली अपने आपको, आरामची बढ़िए हूँ हूँ मेरको लगता जान की पागल हो गई है ना यह रगु तेरी बीवी का दिभाग साटक गया है के रही है की? तुलसी, तुलसी इसकी बेटी है अरे छे साथ तक खिलोने को बृंदा समझ रही थी है और अभी इसको अभी इसको तुलसी में बेटी दिखा यह भी आरा है यह है तेरी बेटी, बिरिंदा, वो तुलसी तेरी कुछ नहीं लगती, तमझ रही है ना? वे जानकी, अगर तुने अपना मूट फोला तो तिरको मा लो ले ना, मैं क्या करेगी? तेरा पोने वाला बच्चा जो मेरी कोपने न, उसे मार देगी में है इसे चुप, जादा कुछ बूलने का नहीं समझी? मेरे बच्चे को हाथ लगाने के सोचना भी मत चानकी, बंद कर रहा हूँ यह नातक यह नातक नहीं है, तुम हमेशा मुझसे पूछते थे न, कि क्यो मुझे तुलसी से इतना लगाव है क्यों उसे गर से कही नहीं भेजना चाहती हूँ? क्यों? क्यों मैं इतना प्यार करती हो? तो सची है, रगु क्यों कि मैं उसकी असली मा हूँ जानकी क्या बोल रही होतु? हाँ? क्या बोल रही हो? तुम्हारे और रगुवीर के सिरफ एक बैटी है और वो यह है, वरिंदा! तरिये तुल्सी! माँ मैं जानकी को अच्छे से जानता हूँ वो तुल्सी को इस घर में रहने के लिए कुछ भी बोल सकती है नहीं रोखो मैं तुल्सी को रोकने के लिए नहीं कह रही यह बिल्कुल सच बात है वरिंदा से पहले भी मेरी एक बेटी थी और वो तुल्सी है तुल्सी के पिता कौन है इसके बारे में मैं किसी को कुछ नहीं बता सकती जानकी तुम्हेरा तिमाग टीकानी पर तो है आगल होगी है तुम्हेरा चाहती हो के विरंदा के अलाव भी तुम्हारी एक और बच्ची है वो भी इस शादी से बाहर मतब तुल्सी तुम्हारी नाजाय सोला दे साब बास चानकी तुम्हारी तुम्हारी बड़ी सयानी के लेटेस एपिसोड्स कभी भी कहीं भी अभी सब्सक्राइब करें डंगल प्ले अप एंड़ी साथ